प्रदान करने तथा यात्रा के समय को कम से कम किया जा सके इसको ध्यान में रखते हुए तेजस एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन किया जा रहा है जो यात्रियों को हवाई यात्रा जैसा अनुभव दे रही है इस ट्रेन का संपूल संचालन भारती रेल की महतपून इकाई इंडियन रेलवे केटरिंग एंड टूरिजम कॉर्पूरेशन आयार सिटिसी की द्वारा किया जा रहा है लखनों तथा दिल्ली के बीच तेजस एक्सप्रेस आयार सिटिसी की द्वारा चलाई जा रही है वही एहमदबाद तथा मुंबई के बीच एक और तेजस एक्सप्रेस ट्रेन जल्द ही चलाई जाएगी तेजस एक्सप्रेस में यात्रियों का स्वागत तथा महमान नवाजी महिला स्टाफ द्वारा किया जा रहा है जो यात्रियों की मदद और केटरिंग सर्विस प्रदान कर रही है इस महिला स्टाफ को प्रोफेशनल ट्रेनिंग दी गई है वही इस फ्रेन में सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए निजी गार्ड मुस्तैद किये गए है अन्टाइम सर्विसेज मिली है और कभी अगर कुछ इमर्जंसी भी हो ट्रिंग में तो सपोर्ट के लिए सारा स्टाफ बरता है काने बेने की विवस्ता जो उसमें की गई है वो काफी उसमें भी विशेज ध्यान रखा गया है हर आइटम जो भी यहां पर सप्लाई किया जा रहा है वो उसकी गुणवत्ता ब्रैंडेड है वो प्लस सुवे के समय आपको चाय, नाश्ता और रिफ्रेश्मन दिया जाता है लॉट्टर समय आपको डिनर की विवस्ता की ये ट्रेंड पूरी तरह से अत्यधुनिक तथा लगशरी सुविधाओं से लैस है इस ट्रेंड में आटोमेटिक दर्वाजे हैं जो अपने आप खुलते और बंद होते हैं इसमें ओन बोर्ड वाइफाई सेवा भी दी गई है जिसके चलते यात्री इंटरनेट का भी इस्तिमाल कर सकते हैं इस ट्रेंड में आराम दायक सीटें दी गई हैं जिसमें यात्री रिलैक्स महसूस कर सकते हैं बोबाइल लेप्टॉप चार्जिंग की सुविधा हर सीट के पास दी गई है ट्रेंड में स्वच पानी पीने के लिए आरो सिस्टम लगाई गई हैं वहीं इस ट्रेंड में स्वचता को ध्यान में रखते हुए बायो टॉइलेट भी लगाई गई हैं तेजस एक्सप्रेस में एक एक्जेक्यूटिव और नौ चेरकार उपलब्द होंगी जिसमें 758 व्यातरी सफर कर सकेंगे ये ट्रेंड मंगलवार को छोड़ कर हफते में 6 दिन चलेगी तेजस एक्सप्रेस की टिकट बुकिंग केवल ऑननाइन माध्यमों से होगी क्योंकि इसकी टिकट रिल्वे स्टेशनों के टिकट काउंटर्स पर उपलब्द नहीं होगी IRCTC की एप तथा IRCTC की वेबसाइट www.irctc.co.in पर टिकट भुक की जा सकती है वहीं इस प्रेंड में यात्रियों को IRCTC द्वारा 25 लाख रुपे तक का मुफ्त इंशोरिंस दिया जा रहा है तेजस एक्सप्रेस यात्रियों को लगजरी अनुभफ प्रदान करने के साथ साथ सुरक्षित और आराम दायक यात्रा दे रही है जिससे इस ट्रेंड में यात्रा करने वाले यात्री काफी संतुष्ट है